दोस्तों आज की बात की जाए तो आज मैं आपको बताने वाला हूं कि किस तरीके से आप यूएसडी आईएनआर के अंदर अपने ऑफिस टाइमिंग की बात करें या फिर आप सुबह सुबह निकलते हो, सुबह आठ बजे अपने ऑफिस के लिए निकलते हो और शाम को छह बजे मान लीजिए आप अपने घर में आते हो, तो किस तरीके से आप यूएसडी आईएनआर के अंदर ट्रेड कर सकते हो। मैं यहाँ पे बहुत ही सिंपल कॉन्सेप्ट समझाने वाला हूँ, आपके माइंड में वो चीज़ ईजिली दिमाग में आ जाएगी कैसे उसको यूज करना है। देखिए आपको ये चीज़ पता है कि जो एक्सचेंज होता है, ठीक, जो एक्सचेंज होता है उसका काम क्या है, आपके ऑर्डर को मैच कराना। मान लीजिए एक इंसान यहाँ पे बैठा हुआ है जो कहता है मुझे बाय करनी है कोई चीज़, दूसरा इंसान यहाँ पे बैठा हुआ है वो मुझे कहता है कि भाई मुझे सेल करनी है। तो अब ये आपस में एक दूसरे को जानते नहीं है तो कैसे आइडेंटिफाई करेंगे। यहाँ पर काम आ जाता है ब्रोकर का। बीच में जो ब्रोकर होता है उनका काम होता है आपके ऑर्डर को दूसरे ऑर्डर के साथ में लाइक यहाँ तक पहुंचाना, और यहाँ एक्सचेंज का काम होता है उन दोनों को मैच कर देना। ये पूरा प्रोसेस है जिसको बोल सकते हो कि शेयर मार्केट का पूरा इकोसिस्टम ये काउंट होता है। अब यहाँ पे बात आ जाती है कि हम कैसे इसका फायदा उठा सकते हैं। तो ब्रोकर ने हम लोगों के लिए कुछ सहूलियत वाली चीजें दी हैं जो कि बोल सकते हो काफी सारे ब्रोकर क्या सब नहीं दी हुई है, जैसे कि बोल सकते हो लिमिट ऑर्डर, ठीक, मैं समझाऊंगा क्या होता है, मार्केट ऑर्डर, ठीक, इसी तरीके से होता है आफ्टर मार्केट ऑर्डर। आपके लिए जो इंसान जॉब करता है, सुबह लाइक मॉर्निंग में जाता है, जल्दी जल्दी उसको भागदौड़ होती है कि भाई मुझे जाना है, ड्राइविंग करनी है, या फिर जो भी ड्राइवर है उनके पास में, तो वो इंसान के लिए मैं ये बात बता रहा हूँ, वो इंसान आफ्टर मार्केट ऑर्डर का भरपूर फायदा उठा सकता है। कैसे, आइए समझाता हूँ और ध्यान से समझना ये कैसे किया जाता है ना, मैं पूरा कॉन्सेप्ट समझाने की कोशिश करता हूँ। यहाँ पे मान लीजिए मैं यहाँ पे दिखाता हूँ आपको, आज की बात करें तो आज मैंने देखा कि भाई मैंने मॉर्निंग में सुबह सुबह चेक किया कि भाई ट्रेडिंग व्यू मैंने चेक किया, ट्रेडिंग व्यू पर देखने के बाद मैंने Forex फैक्ट्री चेक की, उसके बाद मैंने क्या किया, मेटा ऐप चेक किया कि भाई इंडिविजुअल चार्ट कहाँ जा रहा है। तो मैंने आइडेंटिफाई किया कि आज क्या होना चाहिए। मैंने चेक किया एनएसई का डाटा कि भाई कैसे सपोर्ट है, कैसा रेजिस्टेंस है, क्या प्रोबेबिलिटी हो सकती है, और अपने एक्सपीरियंस को ऐड करते हुए मैंने एक रेंज निकाली। मैंने बोला भाई देखो आज का लोअर जोन जो है ना 83 11 50, मैंने बोला ये है। आज का हायर जोन की बात करें, मैंने बोला भाई आज का हायर जोन ये लेवल मैंने निकाल लिया, ठीक है, चलो जी बहुत अच्छा। मेरा कहना है कि इन दो लेवल के बीच में प्राइस रहना चाहिए, तो उस कंडीशन में मैं क्या कर सकता हूं, पहला कंडीशन नंबर वन कि उसमें मैं क्या करूंगा, कंडीशन नंबर वन की बात करें जब मार्केट हो जाती है साइडवेज, ध्यान से समझो बहुत ही इजी है प्रोसेस। दूसरा प्रोसेस, मार्केट अगर मैंने बोला था कि मार्केट को आज ऊपर से नीचे की तरफ जाना चाहिए, बट हुआ क्या, वो नीचे की तरफ ना जाते हुए वो मेरे आज के हायर जोन के पास चली गई। तो सेकंड कंडीशन कि भाई आज का हाई टच किया तो क्या कर सकते हैं। थर्ड कंडीशन कि मार्केट यहां थी, यहां से नीचे होते हुए अपने जो लोअर जोन है वहां पे आके एंट्री हो जाती है। तो थर्ड कंडीशन कि आज का मेरा लो टच किया। तो तीनों कंडीशन में रूल्स एंड रेगुलेशंस ना अलग-अलग होने वाले हैं, ध्यान रखना कैसे कैसे अलग होंगे समझो। यहां पर अगर कंडीशन बनती है कि भाई मुझे दिख रहा है कि प्राइस क्या है, कहां से कहां तक जा सकता है, तो मैं यहां पे क्या करूंगा, आप क्या करेंगे मॉर्निंग में लाइक 8:45 के आसपास 8:45 के आसपास नॉर्मली फोन से ये चीज़ की जा सकती है। आप बेसिकली अपने लेवल के ऊपर, जो लेवल आपने रात के समय ही निकाले होंगे, या फिर आपने देखा कि आज का मेरा सपोर्ट कहाँ पर है, रेजिस्टेंस कहाँ पर है, अगर सपोर्ट के पास आकर प्राइस मिलता है तो मैंने क्या बोला भाई, मैंने बोला 83 का मेरा आज का लेवल दिख रहा है लोअर जोन, तो मैं क्या कर सकता हूं, एक A M O after market order लगा सकता हूं। कैसे लगाते हैं मैं वो दिखा देता हूं। यहाँ पे जब हम जाते हैं तो मान लीजिए मैंने जीरोधा ओपन किया, यहाँ पे मैंने गया, यहाँ पे नॉर्मल ये ब्रोकर का टर्मिनल है, सबका सेम ही होता है नॉर्मली। मैंने बाय पे क्लिक किया, बाय पे क्लिक करने के बाद में मैंने देखा कि भाई हम यहाँ पे रेगुलर ऑर्डर देखते हैं। रेगुलर का मतलब होता है कि ये चीज चलता रहेगा, कोई दिक्कत की बात नहीं है, इसमें कुछ नहीं होता, एंट्री हो जाती है। अपना लिमिट प्राइस आपने चूज किया है तो लिमिट के साथ होती है, मार्केट प्राइस चूज किया है तो मार्केट में जो प्राइस चल रहा होता है ना उसके साथ यहाँ पे हो जाती है। आप देखोगे अंदर जो प्राइसिंग है वो चल रही है, तो उसके अनुसार काम हो जाता है। मुझे यहाँ पे करना है कि मार्केट बंद है सुबह सुबह 8:45, क्योंकि मार्केट सुबह 9 बजे खुलती है, तो उस कंडीशन में मैंने अपने लेवल निकाल के रख लिए थे, या फिर मैं उसको पहले भी कर सकता हूँ, ऐसी कोई प्रॉब्लम की बात नहीं है। मैंने यहाँ पे AMO पे क्लिक किया, आफ्टर मार्केट ऑर्डर, एंड यहाँ पे जाने के बाद में मैंने लिमिट ऑर्डर चूज किया। अगर मुझे लगता है कि आज का मेरा प्राइस जो है, आज का जो मेरा लिमिट ऑर्डर है वो है 83 11 50, तो मैं यहाँ पे जाऊंगा, यहाँ पे जाने के बाद में अपना जो भी प्राइस है उसको फिल करूंगा और बाय का ऑर्डर लगा के रख दूंगा। अब होगा क्या, मार्केट जैसे ही ओपन होगी तो मेरा ऑर्डर अगर वहां पे आता है, मेरा प्राइस मान लीजिए अगर ये केवल कैंडल यूं आते हुए भी यहाँ पे आ जाती ना, मतलब समझ रहे हो, कुछ इस तरीके से कैंडल यहाँ आती, टच करती और भाग जाती, तो भी मेरा ऑर्डर एग्जीक्यूट हो जाता है। क्योंकि जो फर्स्ट कैंडल बनती है ना वो बहुत ही ज्यादा कह सकते हो वहां पे मार्केट ऑर्डर में काम किया जाता है काफी ज्यादा लोगों के थ्रू। रीजन बड़ा सिंपल सा है, तो वहां पे क्या है, ऐसे ऑर्डर एग्जीक्यूट होने पर आपको काफी ज्यादा फायदा मिलने के प्रोबेबिलिटी बढ़ जाती है। तो पहला पॉइंट क्या हुआ, जब नीचे से ऊपर की तरफ जाने की बात की जाए, क्योंकि ओवरऑल ट्रेंड अप है, जैसा कि मैंने आपको हमेशा बताया कि आपको अपनी ट्रेड बाय साइड पर लेकर चलनी है, कभी भी सेल साइड पे ट्रेड लेने की जरूरत नहीं पड़ती यूएसडी आईएनआर के अंदर। दूसरी कंडीशन होती है, दूसरी कंडीशन ये होती है कि भाई मैंने देखा कि आज का मेरा सपोर्ट भी स्ट्रांग है, मेरा रेजिस्टेंस भी स्ट्रांग है, तो उस कंडीशन में हाई प्रोबेबिलिटी है कि मार्केट आज टोटली साइडवेज रहने वाली है। सो उस कंडीशन में क्या किया जाएगा, उस कंडीशन में आप क्या कर सकते हो, जहां पे मार्केट खुलती है उससे 50 पैसा ऊपर, अप्रोक्स 50 पैसा चूज करके उसकी कॉल को सेल कर सकते हो। नीचे की बात करें, यहां पे जहां पे प्राइस खुला है उससे 50 पैसा नीचे की बात करूं तो उसकी पुट को, पीई को सेल करके चल सकते हो एंड पूरा दिन वेट कर सकते हो। क्या होता है, मैक्सिमम टाइम ऐसा होता है कि आपको प्रॉफिट मिल ही जाता है, कोई प्रॉब्लम की बात वहां पे निकल के नहीं आती। तीसरी कंडीशन, तीसरी कंडीशन क्या होगी, आपने बोला भाई मार्केट खुलनी चाहिए, यहाँ खुल के मार्केट जानी चाहिए लोअर जोन पे यहाँ तक, ठीक है। अब तीसरी कंडीशन में ये आती है, आप कहते हो भाई मार्केट अगर यहाँ तक आती है और ऊपर की तरफ आना चालू करती है, ऊपर आने पर मेरा जो टारगेट है ऊपर की तरफ जो लेवल है यहाँ पे प्राइस आता है, तो मैं यहाँ पे क्या कर सकता हूँ, यहाँ पे काम करने का बड़ा सिंपल सा तरीका है, इसको काउंटर ट्रेड में डाल दीजिए, आपको नो, कोई नुकसान नहीं होगा, उल्टा आपको सेल साइड पे प्रॉफिट ही मिलेगा और बाय साइड को आप बाद में लाइक रिकवर कर सकते हैं, कोई दिक्कत की बात वहां पे नहीं आती। कैसे करना है समझिए। मान लीजिए अभी दिसंबर मंथ चल रहा है मेरे भाई, आप क्या करेंगे, दिसंबर और जनवरी के फ्यूचर कॉन्ट्रैक्ट नोट को यहाँ पे ऐड करेंगे। ऐड करने के बाद में पास वाले को हम क्या करते हैं, सेल करते हैं, दूर वाले को हम क्या करते हैं, बाय करते हैं। तो मान लीजिए मैंने 50 लॉट सेल किए और 50 लॉट बाय किए। अब होने वाला क्या है, कंडीशन क्या बन सकती है यहाँ पर ट्रेड डालने पर। आप कहोगे ट्रेड डाली क्यों, हमारा तो लेवल नीचे था, एंट्री तो बनती नहीं थी। मैं समझाता हूँ क्यों। यहाँ से नीचे की तरफ जब जाएगा ये प्राइस नीचे की तरफ आया अगर, उस कंडीशन में क्या होने वाला है, कंडीशन नंबर वन के अंदर क्या होगा, आपको सेल साइड पे मेरे भाई प्रॉफिट दिखाई देगा, बाय साइड पर सेम आपको लॉस दिखाई देगा। तो हमारा मेन मोटिव ये होता है काउंटर ट्रेड में कि हम सेल साइड पे प्रॉफिट गेन करें और बाय साइड को बार बार खुला छोड़ दें, क्योंकि वो रिकवरी हो जाती है। क्यों बाय साइड पे क्यों खुला छोड़ते हैं, क्योंकि ट्रेंड हमारा जो है वो अप साइड पर है। लॉजिक के साथ काम करना है, विदाउट लॉजिक काम करने का कोई फायदा नहीं होता, ठीक है। तो ये तो हुआ पहली कंडीशन। दूसरी कंडीशन आती है, कल को मान लीजिए मार्केट फिर से यहीं पे खुलती है, फिर से यहीं पे खुलती है। अब मैं कल देखता हूं कि मेरा सपोर्ट स्ट्रांग है, रेजिस्टेंस स्ट्रांग है, क्या चीजें हैं। अगर मुझे लगता है कि मेरा सपोर्ट स्ट्रांग है तो मान लीजिए मेरा कल का लेवल मेरा निकल कर आया कि भाई ये मेरा लेवल है, तो जब वो मेरे सपोर्ट पे दिखाई देगा तो सपोर्ट स्ट्रांग है जब मुझे पता है, तो मैं क्या कर सकता हूँ, सेल वाली ट्रेड एग्जिट करूंगा, बाय वाली को खुला छोड़ दूंगा, इससे कोई नुकसान मुझे देखने के लिए नहीं मिलेगा, ठीक। थर्ड कंडीशन क्या बन सकती है, ठीक है, सेकंड कंडीशन आपने देख ली कि भाई मार्केट साइडवेज हो जाती है, ठीक, और वहीं खुल जाती है जहां पर ओपनिंग हुई है, वहीं पे ओपनिंग हो जाती है। थर्ड कंडीशन क्या होती है, थर्ड कंडीशन ये हो सकती है, आपने यहाँ पे पोजीशन क्रिएट की है और क्रिएट करने पर प्राइस बहुत ज्यादा ऊपर की तरफ खिसक जाता है, उस कंडीशन में क्या किया जा सकता है। तो उस कंडीशन में करने का सिंपल सा तरीका है, तरीका यह है कि आपको ये ध्यान रखना है कि यहाँ पे आपको कोई लॉस देखने के लिए मिलेगा ही नहीं। क्यों, आपने क्या कर रखा है, बाय पोजीशन क्रिएट कर रखी है एंड सेल पोजीशन क्रिएट कर रखी है। तो बाय में आपको प्रॉफिट दिखेगा, सेल में आपको लॉस दिखेगा। तो कल को अगर मार्केट यहाँ से ऊपर ओपन होती है तो आपको कोई फर्क नहीं पड़ने वाला है, तो आपका वहां पे कोई नुकसान तो हुआ ही नहीं ना, कॉमन सी बात आ जाती है। और अगेन जो नेक्स्ट डे हमारी जो ट्रेड बनेगी, मान लीजिए हमारे लेवल है, ये लेवल आ गए कि भाई ये लेवल है, तो मुझे लोअर जोन पे अगर प्राइस मिलता है तो उस कंडीशन में क्या करूंगा, सेल वाली ट्रेड को एग्जिट कर दूंगा, बाय वाली को खुला छोड़ दूंगा, क्योंकि ट्रेड तो मुझे करनी ही थी ना। तो इस तरीके से आप मैनेज कर सकते हो। काफी सारे लोग कहेंगे कि भाई मार्केट साइडवेज होने पर कभी-कभी प्रीमियम जो है इतना डीके नहीं हो पाता। कोई दिक्कत की बात नहीं है, कम पैसे मिल रहे हैं, कुछ ना कुछ मिल रहा है ना, दिक्कत की कोई बात नहीं आती। जबरदस्ती ट्रेड करोगे, देखो काफी सारे लोग ऐसे हैं जो इतनी सी जगह पे, तो मैंने फिफ्टीन मिनट का चार्ट ओपन किया है, अगर मैं यहाँ पे आपको फाइव मिनट का चार्ट ओपन करके दिखाऊं, एक मिनट रुको, तो कॉमन सी बात आ जाती है। यहाँ पर काम करने का तरीका जो है, तो यहाँ पर आप इतनी सी मूवमेंट के अंदर अगर ट्रेड डाल भी देंगे, कॉमन सी बात है, ट्रेड डाल भी देंगे और आपको पता है कि मार्केट का ट्रेंड अभी डाउन साइड पे जाने की हाई प्रोबेबिलिटी है, तो इस जगह पर कौन क्या प्रॉफिट कमा लेगा मुझे नहीं पता।
इतनी छोटी मूवमेंट के अंदर कोई प्रॉफिट गेन कर जाएगा? I don't think कि इतनी सी मूवमेंट में कोई कैच कर सकता है प्रॉफिट। कितना मूवमेंट काउंट करोगे? लाइक आप यहाँ से नोटिस करोगे तो 83.3000 तक गया और अभी जो चल रहा है 83.3850 तक चल रहा है। तो टोटल 8 पैसे की मूवमेंट है, बट उस मूवमेंट के अंदर आप ज़्यादा बड़ा प्रॉफिट गेन करने की एक्सपेक्टेशन नहीं कर सकते क्योंकि वो सही जगह पे मिला ही नहीं है। आपको यहाँ पर क्या बचेगा? आपको एक तो ब्रोकरेज बचेगा। क्यों बचेगा? क्योंकि आपने फालतू की ट्रेड लेने से यहाँ पे बच गए। अगर आपको यहाँ पे लेवल पे काम करना आता है कि करना क्या है, प्लस आपको कॉन्फिडेंस रहेगा कि मैं जो कर रहा हूँ उसके अंदर ये बात ध्यान रखने की होती है कि थर्टी डेज जो होता है मार्केट में, उनमें से बाईस दिन ही मार्केट चलती है और बाईस दिन में से केवल और केवल दस दिन भी अगर आपने ट्रेड कर ली, कॉमन सी बात है, आपको बताना चाहूंगा ज्यादा ट्रेड करने से कोई फायदा नहीं होने वाला है। ट्रेड नंबर ऑफ ट्रेड पे डिपेंड नहीं करती है, डिपेंड करती है क्वालिटी कितनी थी ट्रेड के अंदर, कितना प्रॉफिट गेन किया गया, ठीक है। सो यहाँ पे दस दिन भी अगर आपने ट्रेड की और दस में से आठ दिन भी अगर आप ग्रीन निकल जाते हो देन आप प्रॉफिट में काउंट होते हो। तो यहाँ पे CurrencyMarkets की बात की जाए तो आपको ये बात ध्यान रखनी है कि आपको मॉर्निंग में कुछ चीज़ें नोटिस करनी होती है। मैं कई बार बता चुका हूँ, बट काफ़ी सारे लोग ऐसे होते हैं जो उन चीज़ों को फॉलो करने की बजाय केवल केवल एक ही चीज़ पे ध्यान देते हैं, ऐसा कैसे, ऐसा कैसे हो सकता है। तो यहाँ पे आंसर ये है कि आपको मॉर्निंग के अंदर क्या करना चाहिए। मॉर्निंग के अंदर आपको एनएसई का डाटा चेक करना चाहिए, पहला पॉइंट। दूसरी चीज़ आ जाती है आपको forex factory, forex factory website है उसको चेक करना चाहिए। देन यहाँ पे मैं यूज करता हूँ मेटाएफ डॉट नेट, ठीक, इसको भी आप चेक कर सकते हो। यहाँ पे इंडिविजुअल चार्ट देखे जा सकते हैं यूएसडी के। ये तीन वेबसाइट मॉर्निंग में चेक करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। अगर आप ये चेक नहीं कर रहे हो ना मेरे भाई, अगर ये चेक नहीं कर रहे हो तो आप ट्रेड मत करना उस दिन। सिंपल सा लॉजिक है। अगर आप जबरदस्ती लाइक कह सकते हो बिना प्रिपरेशन के, सीधी सी बात है, आप ट्रेड करोगे देन वो ट्रेड नहीं, वो गैम्बलिंग कहलाती है, ठीक है। अगर आपने मॉर्निंग में चेक नहीं किया डाटा देन डेफिनेटली कोई फायदा नहीं है उसका, ठीक। बाकी रही बात की लेवल्स की बात की जाए, कैसे होता है क्या होता है, भाई ये नॉर्मली एक्सपीरियंस बेस्ड होता है, Support and Resistance बेस्ड होता है कि आज हो क्या सकता है, कंडीशंस क्या बन सकती है। बाकी अगर आपके माइंड में कोई क्वेश्चन है ना कि भाई कैसे होता है क्या होता है, तो आप क्या कर सकते हैं, नंबर है eight zero seven seven five two one zero four three, second number है nine eight three seven four eight two eight nine zero. इनमें से किसी भी नंबर पे आप कह सकते हो भाई जो आप लेवल यूज करते हो वो शेयर कर सकते हो, कोई दिक्कत की बात नहीं है। वहाँ पे आप उस ग्रुप के अंदर कंटिन्यू कर सकते हो इस नंबर पे मैसेज करके। बाकी आपके माइंड में कोई भी क्वेश्चन हो तो यहाँ पे पूछ सकते हो, ठीक। बाकी रही बात भाई यहाँ की, तो आप देख सकते हो जो काम करने का तरीका है, जबरदस्ती ट्रेड करने से, टैक्सेस एंड चार्जेस बढ़ाने से कोई भी फायदा नहीं है। जब हमें हमारे लेवल पे प्राइस मिलेगा और ये महीने में पाँच से आठ दिन भी अगर हो जाता है देन डेफिनेटली यहाँ पे हम लोग प्रॉफिट में निकलने वाले हैं, ठीक है। सो इसी के साथ मैं आज की वीडियो बंद करता हूँ, मिलते हैं नेक्स्ट इंपॉर्टेंट वीडियो में। बाकी आप क्या कर सकते हो, इस पर्टिकुलर नंबर पे जाके चेक कर सकते हो कैसे क्या कंटिन्यू किया जाता है, ठीक है। सो इसी के साथ वीडियो बंद करता हूँ।